हेलो मित्रों, नमस्कार। आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है हमारे YouTube channel EV live news पर। मैं आपका दोस्त रूपचंद साहू आपका अपने यूट्यूब चैनल पर हृदय से स्वागत करता हूं, अभिनंदन करता हूं। और दोस्तों, आज आपको देने जा रहा हूं एक शानदार जानकारी, एक नई जानकारी। और आज की जानकारी है montra electric auto के बारे में, क्योंकि दोस्तों जैसे bajaj ने आते ही मार्केट में धूम मचा दिया था, उसी प्रकार से इस electric auto ने आते ही मार्केट में धूम मचाना शुरू कर दिया है। और बहुत सारे लोग इसके दीवाने हैं, इसको खरीद रहे हैं, चला रहे हैं और अपना अपना फीडबैक, अपना अपना रिव्यू दे रहे हैं। तो मेरे भाइयों, दोस्तों, आपको भी इसके बारे में जानकारी जानने की इच्छा हो रही होगी कि यह गाड़ी आखिर कैसी है, कितने किलोमीटर चलती है, इसका परफॉर्मेंस कैसा है, बैटरी का रेंज कैसा है, कीमत क्या है, गाड़ी की टॉप स्पीड क्या है, गाड़ी की बॉडी कैसे बनी है, गाड़ी की चार्जिंग का टाइम क्या है, हमें लेना चाहिए या नहीं लेना चाहिए। तो मेरे मित्रों, आज मैं आपको आपका जो कन्फ्यूजन है वो दूर कर रहा हूं और आज आपको बता रहा हूं montra electric auto की एकदम पूरी और सही जानकारी, क्योंकि मार्केट में कंपटीशन का दौर चल रहा है मेरे भाई। बहुत सारी कंपनियां अलग-अलग वैरायटी की, अलग-अलग फैसिलिटी की, अलग-अलग फीचर के साथ नई-नई गाड़ियां लॉन्च कर रही हैं। तो आपको बहुत सारी गाड़ियां देखने के लिए मिल जाएंगी। और जैसे कि आप लोगों को पता होगा कि 2023 का ये आखिरी महीना चल रहा है, दिसंबर महीना चल रहा है और लगभग 15 दिन बाद आपको ये साल ख़त्म होने वाला है 15 दिन में, और 15 दिन बाद नया साल आ जाएगा 2024। और 2024 में बहुत सारी कंपनियां अपने अपने नए नए electric auto rickshaw नए वेरिएंट के साथ, नई फैसिलिटी के साथ, नए फीचर के साथ, नई बैटरी के साथ, नए लुक, नए डिजाइन के साथ लॉन्च कर रही हैं। तो आप लोगों से मेरा एक क्वेश्चन है कि आप लोगों को क्या अभी इस 15 दिन के भीतर electric auto लेना चाहिए या नहीं लेना चाहिए? आप लोग जरा सोचो, क्योंकि ये ऐसा महीना है कि ज़्यादा से ज़्यादा कंपनियां अपने जो पुराने स्टॉक हैं, पुरानी गाड़ियां हैं, उनको निकाल रही हैं, रेट कम कर करके किसी तरह से कस्टमर को लालच देकर, क्योंकि उनको पता है कि 2024 में नई गाड़ियां आ रही हैं, अपडेट होकर आ रही हैं, नए फीचर मिलेंगे, नई बैटरी मिलेगी, ज़्यादा रेंज मिलेगा, कीमत भी कम होगी, ज़्यादा फैसिलिटी वाली गाड़ियां आ रही हैं electric auto.
तो मेरा आपसे <coughs> यही क्वेश्चन है कि क्या आपको अभी 15 दिन के भीतर इलेक्ट्रिक ऑटो रिक्शा या ई रिक्शा खरीदना चाहिए? कमेंट करके बताएं। लेकिन मेरा जो पर्सनल आपके लिए एक सजेशन है, एक मेरे पर्सनल आपसे एक अनुरोध है, निवेदन है कि आपको अभी 15 दिन के भीतर कोई भी इलेक्ट्रिक गाड़ी नहीं खरीदनी चाहिए, क्योंकि 2024 में आपको बहुत ही नए नए फीचर के साथ नई नई गाड़ियां देखने को मिलेंगी। तो आप वेट करो और 15 दिन के बाद में आप गाड़ी खरीद सकते हैं। जैसे कि मैं आपको पहले बता रहा था montra electric auto के बारे में, तो यह गाड़ी ऐसी है मेरे भाई कि इसकी जो लुक है कार वाली, इसकी जो सीट है वो भी कार वाली, इसका जो कलर है वो भी कार के जैसा है। तो इस गाड़ी का <coughs> इस गाड़ी को जो डिजाइन किया गया है एकदम सेम जैसे नैनो कार है, नैनो कार की डिजाइन पर इसको डिजाइन किया गया है। एकदम देखने में भी आपको नैनो के जैसी लगेगी। कीमत, इसकी कीमत लगभग आपको आपके अलग-अलग शहरों में कीमत अलग-अलग हो सकती है, लेकिन जो अभी आगरा में कीमत चल रही है इसकी तीन लाख बीस हजार, तीन लाख तीस हजार के आसपास इसकी कीमत चल रही है। और गाड़ी बहुत ही शानदार है, इसका जो लुक है सामने से देखने में डिजाइन बहुत ही ज़बरदस्त है, कार के जैसा है। आपको इसमें जो हेडलाइट मिलेंगे एलईडी में हाइलोजन लैंप वाले भी मिलेंगे। बहुत ही शानदार प्रकाश रहता है रात में अगर आप चलाते हैं तो। सामने का टायर आपको काफ़ी बड़ा मिलेगा, 12 इंच का टायर मिलेगा, ट्यूबलेस टायर मिलेगा। इसमें आपको सामने डबल शॉकअप मिल जाएंगे। इसके बाद में ड्राइवर सीट भी काफ़ी स्मार्ट है, कार के जैसे सीट है। बैठने के बाद आपको एकदम बढ़िया कार की फीलिंग आएगी। इसके बाद में दोस्तों जो इसका डैशबोर्ड है काफ़ी शानदार डैशबोर्ड है, स्टाइलिश है, अच्छा लगता है देखने में। और सबसे शानदार बात है कि यह एप्लीकेशन के द्वारा कनेक्ट हो जाता है आपके मोबाइल से और जो पैसेंजर बैठता है उसके भी मोबाइल से। तो ये फैसिलिटी बहुत ही शानदार है, आप मोबाइल के द्वारा ही देख सकते हैं कि आपकी <laughs> आपकी गाड़ी में अभी कितनी बैटरी है, कितने किलोमीटर जाएगी, कितने देर में ख़त्म होगी, आप कहाँ पे हैं, आपको एप्लीकेशन के माध्यम से मिल जाएगी। इसके बाद मित्रों इसकी बात की जाए जो पीछे की सीट है पैसेंजर के बैठने की काफ़ी बड़ी सीट है, शानदार सीट है। आप उसमें 3 से 4 सवारी बैठा सकते हैं। बीच में आपको काफ़ी गैप मिलेगा, स्पेस मिलेगा, जिसमें भी आप बैठकर आपका आ, आराम से बैठेंगे, कोई दिक्कत नहीं आएगी। और सबसे बड़ी खास बात इसमें अलग ये बनाती है कि ड्राइ पैसेंजर बैठने की जो सीट है उसके पीछे में जो बची हुई जगह है वहाँ पे आप बहुत सारा लगेज रख सकते हैं।
बहुत सारा सामान आप रख सकते हैं, सूटकेस, बैग वगैरह जो भी पैसेंजर के रहेंगे वो रख सकते हैं। बहुत अच्छी बात है। पीछे के टायर भी आपको काफ़ी बड़े मिलेंगे, 12 इंच के टायर मिलेंगे और काफ़ी ज़्यादा स्पेस मिल जाता है दोनों टायरों के बीच में। गाड़ी आपकी स्पीड में पलटी नहीं खाएगी। 55 की इसकी टॉप स्पीड है। 4 घंटे में लगभग चार्ज होती है। 3,20,000 से 30,000 इसकी कीमत है। इसमें दोस्तों 1 साल का आपको इंश्योरेंस मिलेगा और गाड़ी में 2 साल की वारंटी मिलती है और आप उसको <coughs> आप उसको बढ़वा कर 3 साल भी कर सकते हैं, लेकिन वो अलग से करना पड़ेगा। 3 साल की वारंटी नहीं मिलती है। और गाड़ी बहुत ही बढ़िया है। इसको चलाने के लिए आपको ड्राइविंग लाइसेंस की ज़रूरत पड़ती है। 4 घंटे में गाड़ी फुल चार्ज होती है और 170 किलोमीटर इसका रेंज मिलता है। कंपनी जो बता रही है 170 किलोमीटर के आसपास चलती है, लेकिन आप इसको 150 किलोमीटर तो चला ही लेंगे। तो ये बहुत ही बढ़िया गाड़ी है मित्रों। टोटल मजबूत मेटल बॉडी है और बजाज की इलेक्ट्रिक ऑटो से बड़ी भी है। क्या आपको बजाज लेनी चाहिए कि मोंट्रा लेनी चाहिए, आपको डिसाइड करना है। बजाज की जो रेंज है आपको 179 किलोमीटर यानी कि 180 किलोमीटर के आसपास मिलती है और मोंट्रा का रेंज आपको 150 किलोमीटर के आसपास मिलता है। दोनों ही गाड़ियां चलते चलते चार्ज होती हैं, यानी कि रीजनरेटिव सिस्टम दोनों ही इलेक्ट्रिक ऑटो में है। लेकिन इसमें क्या फैसिलिटी कि आप बैठा सकते हैं, साइज में बड़ी है और बजाज इससे साइज में थोड़ा छोटी है। तो आपको डिसाइड करना है कि आपको दोनों में से कौन सी गाड़ी लेना है, 2024 में लेना है या अभी लेना है। आप डिसाइड करें, कमेंट करें, वीडियो कैसी लगी है आप ज़रूर बताएं। अपने दोस्तों और भाइयों के साथ वीडियो को शेयर करें ताकि लोगों को सही और अच्छी जानकारी मिल सके। पहली बार वीडियो देख रहे हैं तो चैनल को करें सब्सक्राइब ताकि हमारी आने वाली सभी वीडियो आपको सबसे पहले मिलती रहे। तो मित्रों उम्मीद है कि वीडियो आपको पसंद आई होगी, अच्छी लगी होगी। इसी के साथ वीडियो को करते हैं ख़त्म। मिलेंगे फिर एक नई वीडियो के साथ अगली वीडियो में। जब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।